से?
हरिशंकर गुप्ता सर, गोरखपुर से।
गोरखपुर से हरिशंकर गुप्ता जी, बोलिए बात।
हमारी सर बात यह है, हम लोग हॉकर्स का काम करते हैं।
हॉकर्स कहां पे?
जी, गोरखपुर में नहीं करते सर, फिलहाल गोवा में करते हैं।
गोरखपुर में, गोवा में करते हैं। अच्छा, रहने वाले गोरखपुर के हैं, हॉकर का काम करते हैं गोवा में, दिल्ली में अपनी बात कह रहे हैं। बोलिए बोलिए गुप्ता जी।
हमारी बात यह है सर, हॉकर्स को हर प्रदेशों में उत्पीड़न किया जाता है सर, वहाँ के लोकल के जनता के द्वारा और प्रशासन के द्वारा।
हाँ
इस मुद्दे पे कोई भी राजनीतिक व्यक्ति इस मुद्दे को नहीं उठाता है।
बिल्कुल उठाना चाहिए, मैं आपकी बात कह देता हूं, और ये बात मतलब मैं ये बात मानता हूं कि ऐसा होता है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं।
बिल्कुल होता है सर।
लेकिन लेकिन ये बात नहीं है कि जब दक्षिण का व्यक्ति यहां आएगा तो उसके साथ भी यही होता है। गुप्ता जी बात को ध्यान से सुनिएगा, बहुत ईमानदारी के बात सुनिएगा। जब महाराष्ट्र का बंदा जब कहीं हॉकर हो, अगर उत्तर प्रदेश में तो वहां भी हो जाएगा, और अगर वो महाराष्ट्र में या गोवा में तो वहां भी होता है, लेकिन कमोबेश थोड़ा बहुत ज्यादा। जी
इस इस पे सर सरकार को फोकस करना चाहिए ना।
बिल्कुल, मैं आपकी बात से सहमत हूं, बिल्कुल सहमत हूं, बिल्कुल सहमत हूं गुप्ता जी, हंड्रेड परसेंट। जी जनाब, कहां से आना हुआ?
मैं कश्मीरी माइग्रेंट हूँ बेसिकली, और कश्मीरी माइग्रेंट हूँ इस वक्त।
कश्मीर से हैं, हाँ, कश्मीरी माइग्रेंट हैं।
हाँ,
ओह, तो भाई आज तो modi जी वहां हैं।
मैं तो यहाँ रह, आज तो आए गए थे वहाँ पर।
हाँ हाँ, modi जी वहां गए थे, मुझे बहुत खुशी हुई।
हाँ हाँ,
आप आए। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है जवाहर बान।
जवाहर बान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. कुछ कहना भी चाहते हैं?
जो कहना तो आज modi जी ने कहा।
आ! जो कहना था वो modi जी ने आज कहा। जी जनाब अली, शुक्रिया। कहां से आना हुआ आपका?
मेरा मैं दिल्ली से हूँ, मेरा नाम नवाब कुरैशी,
दिल्ली से। आपका नाम? नवाब कुरैशी साहब। जी जनाब, क्या काम करते हैं?
मेरा एक्सपोर्ट बिजनेस है।
एक्सपोर्ट बिजनेस। जी जनाब बोलिए।
मैं कुछ कांग्रेसी प्रवक्ता हैं यहाँ बैठे हुए, उनसे कुछ क्वेश्चन करना चाहूँगा।
जरूर करिए साहब, जरूर करिए।
बिल्कुल करूँगा।
हाँ।
कि modi जी, जैसे कि अभी लालू लालू प्रसाद यादव लालू प्रसाद यादव मैं उनको ये कहूँगा चारा घोटाले वाले, रेलवे घोटाला वाले, कि modi जी को कह रहे हैं कि modi जी का परिवार नहीं है, कि modi जी एक सौ चालीस करोड़ जनता देश की modi जी का परिवार है और देश के और देश की जनता को modi जी अपना परिवार मानते हैं। और ये जितने भी विपक्षी दल हैं, ये भेड़िए, इन्होंने जनता को लूटा है, सिर्फ जनता को सिर्फ लूटा है इन लोगों ने, देश को कभी परिवार बनाया ही नहीं इन लोगों ने। वो परिवार बनाने का काम सिर्फ श्री Narendra Modi जी ने किया है।
आ! नहीं नहीं, मैं तुम्हारी, तुम मुझे ऐसे ना देखो, नहीं प्यार हो जाएगा तुमसे ही। ऐसे ऐसे तिरछी नजर से जो तुमने मुझे देखा, यकीन मानो तुम ही से प्यार हो जाएगा। जनाब अली, जनाब अली कुरैशी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन थोड़े शब्द हल्के बोल लिया करो यार, भेड़िया अड़िया अच्छा नहीं लगता।
असल में हल्के शब्द नहीं, इसने पैंसठ साल के अंदर जितना माइनॉरिटीज को इस कांग्रेस सरकार ने डेमोलाइज किया है, मैं कह रहा हूं, मैं बहुत कम बोल रहा हूं इसके लिए, बहुत कम बोल रहा हूं। इनका इनका बुरा वक्त शुरू हो चुका है। दो हज़ार चौदह में ही बुरा वक्त शुरू हो चुका था जब Narendra Modi ने सरकार बनाई थी। और आने वाले टाइम के अंदर ये लिख लो मेरी बात को, इस परिवार को वापस इटली जाना होगा।
ये बाप रे, ना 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 ना, ये मेरे देश के, अरे देश के बाशिंदे कुरैशी साहब, इसी देश के बाशिंदे हैं वो। ऐसे इतना इतना।